हलो विवर्स मैं हामिद एक बार फिर से आपका बजीज बर्ट स्केर गाइडलाइन में बहुत बहुत सागत करता हूँ भाई आज की जो वीडियो है वो ठंडी के रिलेटेट से है मेरे एक पठे को ठंडी लग गई थी जो मैंने पकड़ा हुआ था आज की वीडियो उसी के लिए है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले एक रिकर्ष्ट करना चाहूंगा जिन भाईयों ने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्रेस कर ले क्योंकि मैं भजी से रिलेटड वीडियो अप्लोड किया करता हूं उनकी हर प्रॉब्लम हर सल्यूशन के से रिलेटड बहुत सारी वीडियो मेरे चैनल पर आप जाकर विजट कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं यही वह पठ्था है जो मैंने पकड़ा हुआ था और इसको मैंने भी कॉलोनी से अलग कर लिया है क्योंकि कॉलोनी के अंदर इसका ट्रीट्मेंट हो नहीं सकता गा क्योंकि वहां पर मैं को मैडिसन इसको दूंगा तो और भी जो मतलब बर्ट्स हैं वो भी पियेंगे इस फीवर हुआ है या इसको लूज बूशन आ रहे हैं जो भी इसकी दिक्तत में आप वो को सामने दिखाऊंगा आप विए पने बर्ट्स को चेक कर सकते हैं कि इसको क्या प्रॉलम है कि इसलिए इसको पाड़ते हैं है जो यह बहुत जादा टो है नहीं परे हाद में ग्रश क cyj कोई घुषाक है कि वृेंट लीट हैं अगर इसको मोषण और रहे होते तो इसकीं वैंग जब तो इसके मूशन नहीं है इसको ठंडी लगी है यानि कि इसको फिवर हो गया और फिवर का जो डीमेंट है वो मैं आपको बदाता हूं कि क्या क्या मुझे मज़े मज़े इसको दवा देनी है सबसे पहले मै करूँगा कि अगर आपके कि सीब बाइट और से को यह बहुत जाद तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अलग केज में रखने का फाइदा यह होता है कि मतलब अगर आपका वर्ट्स इस तरह से बीमार है जैसा कि आप देख रहे हैं इसके बहुत जादा फूले हुए हैं और यह मतलब इसके आखों से आप देख सकते हैं शारो तरफ इसकी साथ निकाल घर के आलग एक एज तो जादा चांसे सहते हैं साही होने के और किसी बर्ट्स को एंफेक्शन भी नहीं होगा जो और बैसे को इनफेक्शन हो जाता वह भी नहीं होगा तरफ दुसरी बात यहां पर मतलब ही मैंने पकड़ा हुआ था तब से वे एक दो दिल तो तो दवा दे रहा था मुझे लगा कि सही हो जाएका लेकिन सही हो नहीं पा रहा था मतलब पूरी तरह से एक्टिव नहीं हो पाया तभी इसको थोड़े इस एच के पठों के साथ में क्या होता है जैसा कि आप देखना इसके आख नहीं साथ है तो यह अभी बहुत चोटा पठे जल्दी कवर नहीं कर पाते हैं तो चलिए आपको मेडिसिन बता देते हैं कि कौन कौन सी मैं यूज कराऊंगा अपने वर्ट्स को इवस जैसा कि आप देख रहे हैं यह जो पैरा सिता मॉल यानि यह पानी पी करके जो एक टैबले मतलब यह सीरप है छोटे बच्चो कि यह मैं अपने वर्ट्स को अभी इसको यूज कराऊंगा तोली सीपी के ना और जो दूसरी जो मैंने आपको यह सीरप दिखाई हुई है यह जी थाक्स करके है यह भी जो यह ठंडी से रिलेटेट है अगर आपके वर्ट्स को जकला हो गया या मतलब उसको नजला है वर् बहुत थोड़ा सा पानी मिलाने के बाद में आप अपने वर्ट्स को पकड़ करके और इसके मतलब मुह में किसी भी मतलब ड्रॉप से आप उसको पिला सकते हैं तब ही आपके वर्ट्स जो है ना थोड़ा सा एक्टिम होंगे तो मैं अभी आपको करके दिखाता हूँ कि कै अब जाए पिलाओंगा अपने वर्ट्स को बहुत थोड़ी सी यूज करानी है इसलिए मैं निकाल लिया है क्योंकि ज़्यादा वेस्ट करने से कुछ वेस्ट नहीं है अब इस तरह कि अगर आप छोड़ा सा इसके बानी ले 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 और थोड़ा सा इसके अंदर पानी सा प्राइब पानी अचीए तो जितना कम होगा उतना अच्छा रहेगा और इस तरह से वाटर मिला एक अप जो है नहीं इसके बाद में यह मैंने इसको बस यह मैंने थोड़ा सा जैसा कि आपको दिख रहोगा मैंने इसको इसमें ले लिया है तोड़ा सा अब इसको करेंगे हैं और जो टूप लाने का अच्छा तरीका होता है पसको पकड़ लिया और इस तरह से आप पकड़ लें तापकि जो हैं तरह से पकड़ने से अपके बाट्स का मूँ ऊपरके साइड रहता है और शोच ज़ता मतलब अपना सर ज़दा हिला नहीं पाएगा और काटने कभी आपको खत्रा कम रहाएगा गलप्स वगारा पहनने से हाइजीन के प्रॉब्लम नहीं होती है इसको तो फॉल और चॉच थोड़ा जाजिस्टोडवी और यह दिख दीद होगा मेडिसन लग जही है तोड़ी सी इस तरह सही है कि इसने पूरी मेडिसन को पी ही है तोड़ा सा थेंगे बहुत जादा जो हाई फीवर के मेडिसन आती वो नहीं उसकरानी चाहिए और इसको ताकि एक्दमी से प्रॉब्लम भी हो सकती है अजिए मेडिसन अब एक काम ये करना है कि मतलब हर चार से पांच घंटे के बाद इसको थोड़ी और मेडिसन की जुरुवत पड़ेगी तो वीवर्स अब को वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट करके बताना अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल आइकन को प्रेस करना हैं थैंक्यू सो मच्छ